दोस्तों, अब आने वाले फ्यूचर में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का ही बोलबाला होने वाला है और इसी का आगाज़ करते हुए हमारे भारत की दो कंपनीज ने अपने नए स्कूटर्स को लॉन्च कर दिया है इंडियन मार्केट में। तो आज इस वीडियो में हम लोग कंपैरिजन करने वाले हैं ओला के S1 Pro और S1 की simple one स्कूटर से। तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आपका स्वागत है एक बार फिर से एक नए कमाल धमाल बेमिसाल वीडियो में। मेरा नाम मतलब आप देख रहे हैं IndiGenuine Auto YouTube channel. दोस्तों बिना किसी विलंब के आइए करते हैं प्रारंभ। दोस्तों शुरुआत करते हैं दोनों के लुक्स और डिज़ाइन से। तो जैसा कि आप दोनों ही स्कूटर्स को फ्रंट से देख सकते हैं, OLA S1 और S1 Pro की जो आपको डिज़ाइन मिलती है वो सेम सी मिलेगी। आगे मैं डिफरेंसेस बताऊंगा, लेकिन कई सारे ऐसे फीचर्स हैं जो कि S1 और S1 Pro में आपको सेम से ही मिलेंगे। तो S1 और S1 Pro अगर फ्रंट से देखेंगे तो वहाँ पे बाई एलईडी हेडलैम्प मिल जाएगी, जो कि काफ़ी अच्छी, काफ़ी यूनिक लगती है देखने में, और फ्रंट से एक अलग रोबोटिक लुक नज़र आएगी ओला के S1 में और S1 Pro में, यानी S1 S1 Pro same ही है। अगर आप देखेंगे simple one electric scooter में तो यहाँ फ्रंट में आपको थोड़ा स्पोर्टी डिज़ाइन मिलने वाली है, जैसा कि अभी आपका ट्रेडिशनल स्कूटर्स मार्केट में अवेलेबल हैं, जो कि स्पोर्टीनेस जिसमें आपको फील होगी, जिसमें आपको लगेगा कि हाँ ये स्कूटर कुछ फैमिलियर स्कूटर है। अगर दूसरी तरफ Ola S1 S1 Pro को देखेंगे तो वो थोड़ा फ्यूचरिस्टिक लगता है। और साइड लुक की अगर मैं आपसे बात करता हूँ तो साइड में आपको S1 S1 Pro काफ़ी अलग दिखते हैं, यूनिक से दिखते हैं और अच्छी लगती है, इंटरेस्टिंग क्लासिक डिज़ाइन थोड़ा उसमें आपको लगेगी। तो दूसरी तरफ simple one electric scooter आपको स्पोर्टी लगेगी साइड से, और पीछे से देखेंगे तो पीछे से भी वही आपको सिनेरियो नज़र आएगा, जहाँ पे जो आपकी simple one electric scooter है वो स्पोर्टी लगती है, और पीछे से अगर आप S1 S1 Pro को देखेंगे तो वहाँ पे क्लासिक मॉडर्न स्टाइलिश लुक थोड़ा नज़र आएगी। तो लुक आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप ओला का S1 S1 Pro पसंद करते हैं या फिर आप अभी जो ट्रेडिशनल करंट स्पोर्टी मॉडल चल रही है उस हिसाब की कोई इलेक्ट्रिक स्कूटर लेना चाहते हैं। अब हम बात करते हैं दोस्तों दोनों के पावर की, दोनों के डिफरेंसेस की। तो देखिए जो आपकी S1 Pro scooter है उसमें जो आपको पावर मिलती है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन मिलती है, और यहाँ पे जो मोटर इस्तेमाल की गई है वो है 8.5 किलोवाट की पीक पावर प्रोड्यूस करती है, और ये जो है काफ़ी अच्छी एक्सेलरेशन देती है। इस बाइक में जो आपको एक्सेलरेशन मिलता है दोस्तों वो है zero to forty in just three seconds और zero to sixty in just five second. दूसरी तरफ अगर मैं बात करता हूँ simple one electric scooter की, तो यहाँ पे 4.5 किलोवाट की पावर प्रोड्यूस करने वाली मोटर का इस्तेमाल किया गया है, जो कि 72 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस करती है, और यहाँ पे जो एक्सेलरेशन मिलता है 0 टू 40 का वो 2.95 सेकेंड का मिलता है। ज़्यादा नहीं, थोड़े ही मिली सेकेंड से, लेकिन ज़्यादा फास्ट एक्सेलरेटिंग बाइक है simple one इलेक्ट्रिक। और वहीं दूसरी तरफ अगर मैं S1 की बात करता हूं तो S1 में भी आपको 8.5 किलोवाट की पीक पावर प्रोड्यूस करने वाली मोटर मिल जाएगी, और यहाँ पे जो आपको एक्सेलरेशन मिलता है दोस्तों वो 0 टू 40 ये अचीव कर लेगी 3.6 सेकेंड में।
अब बात आती है दोनों की टॉप स्पीड की। तो S1 Pro की टॉप स्पीड है 115 किलोमीटर पर आवर की और दूसरी तरफ simple one इलेक्ट्रिक की दो टॉप स्पीड हैं। यहाँ पे 105 किलोमीटर की इसकी मैक्सिमम टॉप स्पीड है। अगर इसमें इस्तेमाल होगा 100 बाई एटी सेक्शन का टायर जो कि 12 इंच के अलॉय व्हील में आता है, तो यहाँ पे 105 किलोमीटर पर आवर की स्पीड देगी। और अगर 90 बाई 90 सेक्शन का टायर यूज़ होता है वो भी 12 इंच के अलॉय व्हील में ही आता है, वहाँ पे 98 किलोमीटर पर आवर की स्पीड ये प्रोवाइड करती है। दूसरी तरफ S1 जो मैक्सिमम स्पीड देती है, जो इसकी टॉप स्पीड है, वो है 90 किलोमीटर पर आवर्स की। अब हम बात करते हैं दोस्तों दोनों के टायर्स की और दोनों के डिस्क ब्रेक्स की। तो यहाँ पे जो आपको टायर्स मिलते हैं ओला के S1 और S1 Pro में, यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छे चंकी टायर मिल जाते हैं। फ्रंट एंड रियर में दोनों ही तरफ आपको 110 सेक्शन के टायर मिलते हैं और आगे पीछे दोनों ही तरफ आपको डिस्क ब्रेक मिल जाएगी। दूसरी तरफ अगर आप simple one इलेक्ट्रिक को देखेंगे तो जैसा कि मैंने बताया यहाँ पे दो टायर ऑप्शन आते हैं, दो सेक्शन में टायर आते हैं और यहाँ पे भी आपको फ्रंट एंड रियर दोनों ही व्हील्स में डिस्क ब्रेक मिलती है। फ्रंट डिस्क की साइज अवेलेबल है यहाँ पे 200 मिलीमीटर की फ्रंट डिस्क ब्रेक है और रेयर डिस्क ब्रेक है 190 मिलीमीटर की। हालांकि OLA S1 और S1 Pro की डिस्क ब्रेक का अभी खुलासा नहीं हुआ है। अब हम बात करते हैं दोस्तों दोनों के रेंज की, दोनों के चार्जिंग स्पीड की, दोनों के फीचर्स की। तो सबसे पहले अगर मैं बात करता हूं इसके चार्जिंग स्पीड की, तो देखिए यहाँ पे जो बैटरी इस्तेमाल की गई है, अगर मैं बात करूं ओला के S1 Pro में, तो यहाँ पे 3.9 किलो वाट आवर की बैटरी का इस्तेमाल किया गया है और यह बैटरी जो कैपेसिटी देती है, जो रेंज देती है, वो देती है 181 किलोमीटर की आईडीसी रेंज प्रोवाइड करती है। दूसरी तरफ S1 में जो ये बैटरी रेंज देती है दोस्तों वो है तकरीबन 121 किलोमीटर्स की। और अगर हम बात करते हैं रेंज की simple one इलेक्ट्रिक स्कूटर की, तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा रेंज मिलती है जो कि है 236 किलोमीटर्स की आईडीसी रेंज, और इको मोड में जो रेंज मिलेगी वो मिलेगी 203 किलोमीटर्स की। दोनों में ही राइडिंग मोड्स आते हैं, जो कि ओला का स्कूटर है S1 Pro दोस्तों, यहाँ पे जो आपको राइडिंग मोड आते हैं वो आपको मिलेंगे नॉर्मल, स्पोर्ट और हाइपर, और S1 में नॉर्मल और स्पोर्ट राइडिंग मोड मिलते हैं। दूसरी तरफ simple one इलेक्ट्रिक में आपको जो मोड्स मिलते हैं दोस्तों वो हैं इको, राइड, डैश और सोनिक। तो ये राइडिंग मोड्स आपको simple one में मिल जाएंगे देखने को। तो यहाँ पे जो आपको फीचर्स मिलते हैं तीनों ही स्कूटर्स में वो लगभग आपको कुछ सेम से मिलेंगे और कुछ फीचर्स आपको ओला के स्कूटर में ज़्यादा मिलते हैं। खासकर अगर मैं S1, S1 Pro की बात करता हूँ तो यहाँ पे फीचर वाइज कोई डिफरेंस नहीं मिलेगा, सिर्फ पावर और रेंज में डिफरेंस मिलेगा, जिसके बारे में ऑलरेडी मैंने आपको बताया। तो S1 और S1 Pro में जो आपको फीचर्स मिलते हैं, यहाँ पे आपको 7 इंच की टच स्क्रीन डिस्प्ले मिल जाएगी, थ्री जी बी रैम वाले प्रोसेसर का इस्तेमाल किया गया है, जो कि ऑक्टा कोर प्रोसेसर है मैनेज करने के लिए इसके टच स्क्रीन को, और मूव ओएस पे ये चलती है। यहाँ पे आपको कनेक्टिविटी के मामले में फोर जी मिल जाएगा, वाईफाई ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी मिल जाएगी। दूसरी तरफ अगर आप देखेंगे simple one electric scooter को, तो यहाँ भी आपको सेवन इंच का टच स्क्रीन डिस्प्ले मिल जाएगा, जो कि थाउजेंड निट्स ब्राइटनेस के साथ आता है। यहाँ भी आपको कनेक्टिविटी मिल जाएगी फोर जी की और ब्लूटूथ 5.2 पे ये वर्क करेगा, यानी कनेक्टिविटी के मामले में दोनों सेम से मिलेंगे। और जो आपको बेसिक फीचर मिलते हैं जैसे कि नेविगेशन हो गया, जियो फेंसिंग हो गई, लाइव लोकेशन हो गया, कॉल अलर्ट हो गया, उसी के साथ नोटिफिकेशंस अलर्ट्स हो गए, तो ये सारी चीज़ें आपको दोनों में ही देखने को मिल जाती हैं। और छोटे-मोटे कई फीचर्स हैं, फाइंड माई स्कूटर का हो गया, तो ये सारे फीचर आपको दोनों में ही मिलते हैं। और उसी के साथ अगर मैं कुछ एक्स्ट्रा फीचर की बात करता हूँ जो कि आपको ओला के S one, S one pro में मिलता है, सबसे पहला फीचर है दोस्तों वो है रिवर्स मोड का। जी हाँ दोस्तों, आपको ओला स्कूटर में रिवर्स मोड मिलता है, यानी अगर आपकी बाइक कहीं पार्किंग में है तो आपको बस स्विच दबाना है और आपकी बाइक को एक्सेलरेट करेंगे तो वो बैक जाएगी, यानी रिवर्स होगी। दूसरा जो फीचर है, यहाँ पे आपको क्रूज़ कंट्रोल मिल जाता है ओला के S1 और S1 Pro में। और अगर आप हाईवे पे अपने स्कूटर को लेके जाते हैं और आप चाहते हैं कि आपकी बाइक एक सर्टेन स्पीड पे चलती रहे, तो वहाँ पे आप क्रूज़ कंट्रोल का इस्तेमाल कर पाएंगे, जो कि आपको simple one इलेक्ट्रिक में देखने को नहीं मिलता है। इसी के साथ और मैं अगर नेक्स्ट फीचर की बात करता हूँ तो यहाँ पे आपको वॉइस कंट्रोल्ड फीचर मिलता है और आपको कोई भी की नहीं मिलती है ओला के S1 और S1 Pro में, यानी जैसे ही आप इसके पास जाएंगे प्रॉक्सिमिटी सेंसर के थ्रू ये आपको डिटेक्ट कर लेगा और आपकी जो स्कूटर है वो तुरंत अनलॉक हो जाएगी और दूर जाएंगे तो लॉक हो जाएगी। इसी के साथ आप इसको ऑफ करके अपने स्मार्टफोन से भी लॉक अनलॉक कर पाएंगे या फिर डायरेक्ट जाके टच स्क्रीन से भी लॉक अनलॉक कर पाएंगे। और simple one इलेक्ट्रिक को भी आप जो है स्मार्टफोन के थ्रू लॉक अनलॉक कर पाएंगे। तो एक प्लस फीचर ओला के S1 और S1 Pro में आपको देखने को मिल जाता है। अब बात आती है दोनों के स्पेस की, तो देखिए OLA S1 और S1 Pro की जो लीटर में स्पेस है वो रिवील नहीं की गई है, पर यहाँ पे आप दो हेलमेट आराम से रख पाएंगे, एक लेडीज़ और एक जेंट्स। और दूसरी तरफ अगर मैं वन इलेक्ट्रिक की बात करता हूँ तो यहाँ पे बूट साइज का खुलासा किया गया है। यहाँ पे 30 लीटर की बूट स्पेस मिल जाती है। Simple one इलेक्ट्रिक बाइक का है 110 केजी का। तो अब बात आती है दोनों के चार्जिंग स्पीड की, उसके बाद मैं आपसे बताऊंगा प्राइसिंग की। उसके बाद हम बात करेंगे कि आपके लिए कौन सी बाइक ज़्यादा बेटर होने वाली है, किसमें आपको कौन सा फीचर एक्स्ट्रा मिल रहा है और कौन सा आपके लिए ज़्यादा यूज़फुल होगा। तो चार्जिंग के मामले में जो आपकी OLA S1 है और S1 Pro है, यहाँ पे होम चार्जिंग अगर आप करते हैं तो सिक्स आवर में 750 वाट के पोर्टेबल चार्जर के थ्रू फास्ट चार्जिंग हो जाएगी इसमें और सिक्स आवर में आपकी बैटरी कंप्लीटली चार्ज हो जाएगी। और अगर आप यूज़ करते हैं हाइपर चार्जर का, जो कि ओला के सेंटर्स में लेके जाके आप चार्ज करते हैं, तो यहाँ पे 50% बैटरी 18 मिनट में ही चार्ज हो जाएगी।
और दूसरी तरफ अगर मैं बात करूँ simple one इलेक्ट्रिक स्कूटर की, तो यहाँ पे दो टाइप्स की बैटरी मिलती है, एक फिक्स्ड बैटरी और एक रिमूवेबल बैटरी मिलती है। जो नॉर्मल चार्जिंग है फिक्स बैटरी में वो 2.75 आवर्स में 0 टू 80% चार्ज हो जाएगी और पोर्टेबल बैटरी में 75 मिनट में 0 टू 80% चार्ज हो जाती है। फास्ट चार्जिंग की बात करूँ तो 2.5 किलोमीटर्स इन 1 मिनट, यानी एक मिनट में 2.5 किलोमीटर जाने लायक बैटरी हो जाएगी चार्ज। तो अब हम बात करते हैं तीनों ही स्कूटर्स के प्राइसिंग की। तो यहाँ पे जो आपकी ओला की S1 Pro है उसकी जो एक्स शोरूम प्राइस है वो है one lakh twenty nine thousand nine hundred ninety nine rupees और सब्सिडी के साथ इसकी प्राइस और ज़्यादा डिक्रीज़ हो जाती है। और ख़ासकर अगर मैं बात करूं गुजरात में तो वहाँ सबसे कम प्राइसिंग है जो कि है one lakh nine thousand nine hundred ninety nine rupees और दिल्ली की अगर मैं बात करूं तो वो है one lakh ten thousand one hundred forty nine rupees. दूसरी तरफ S1 की जो प्राइस है दिल्ली में वो है eighty five thousand ninety nine rupees. इसकी एक्स शोरूम जो प्राइस है दोस्तों वो है ninety nine thousand nine hundred ninety nine rupees और गुजरात में जो इसकी प्राइसिंग जाती है दोस्तों वो है seventy nine thousand nine hundred ninety nine rupees, यानी अस्सी हज़ार में आपकी S1 मिल जाती है और वन लाख टेन थाउजेंड के आसपास आपकी ओला की S1 Pro मिल जाती है अगर आप इसमें सब्सिडी ऐड कर देते हैं। अब हम बात करते हैं simple one इलेक्ट्रिक बाइक की प्राइस। तो देखिए यहाँ पे जो इसकी एक्स शोरूम प्राइस है वो है one lakh nine thousand nine hundred ninety nine rupees, यानी एग्जैक्टली सेम जितना कि S1 Pro की प्राइस है सब्सिडी के बाद गुजरात में। और यहाँ पे अभी सब्सिडी ऐड नहीं की गई है और जैसे ही सब्सिडी ऐड हो जाती है तो आप समझ सकते हैं कि तकरीबन बीस हज़ार का इसमें भी डिफरेंस मिलेगा और बीस हज़ार के डिफरेंस के साथ इसकी price eighty nine thousand nine hundred ninety nine rupees तक आ सकती है। यानी अगर आप गुजरात में बीस हज़ार की इस पर डिस्काउंट देखेंगे तो इसकी प्राइसिंग और ज़्यादा डिक्रीज़ हो जाएगी। तो अब हम बात करते हैं कि कौन सी आपके लिए ज़्यादा बेटर होने वाली है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं S1 की। तो देखिए ओला की जो S1 है उसमें सबसे कम प्राइस मिलती है, सबसे कम टॉप स्पीड मिलेगी और सबसे कम रेंज भी मिलेगी। तो इसको तो आप अगर कंसीडर करना चाहते हैं लो प्राइसिंग के लिए तो आप इसको कंसीडर कर सकते हैं, पर जो मेन टक्कर आती है दोस्तों वो S1 Pro में आती है और simple one इलेक्ट्रिक स्कूटर के मामले में आती है। तो देखिए simple one के लिए अगर आप जाना चाहेंगे तो यहाँ आपको ज़्यादा एक्सेलरेशन मिलेगा, यानी बेटर एक्सेलरेशन मिलेगा, बहुत ज़्यादा रेंज मिलेगी आपको इसमें और उसी के साथ ये ज़्यादा पावरफुल आपको देखने को मिल जाएगी। पर टॉप स्पीड के मामले में ओला की स्कूटर ज़्यादा बेटर है। यहाँ पे आपको कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाते हैं ओला के S1 और S1 Pro में, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया। तो अगर आपको एक परफॉर्मेंस ओरिएंटेड बाइक चाहिए तो आप डेफिनेटली कंसीडर कर सकते हैं simple one की इलेक्ट्रिक स्कूटर को।
और अगर आपको ज़्यादा फीचर्स चाहिए तो आप चूज़ कर सकते हैं ओला के S1 Pro को। और S1 की बात करूं तो यहाँ पे कम पावर है, लेकिन आपको same feel, same design, same look S1 Pro जैसी ही मिलती है, सिर्फ यहाँ पे पावर में डिफरेंस मिलेगा। तो आप तीनों में से आप देख लीजिए कि आपको कौन सी ज़्यादा बेटर लगने वाली है। अगर मैं अपने कंसिडरेशन की बात करता हूं तो देखिए जो कुछ फीचर्स हैं ola S1 और S1 Pro में, जैसा कि क्रूज़ कंट्रोल हो गया और उसी के साथ यहाँ पे टॉप स्पीड ज़्यादा मिलती है। और अगर आप एक चीज़ और देखेंगे यहाँ
तो यहाँ पे हिल होल्ड का फीचर दिया गया है।
और यहाँ पे प्रॉक्सिमिटी सेंसर जैसे लॉक अनलॉक वाले फीचर्स थोड़े एक्स्ट्रा मिल जाते हैं, तो ये थोड़ा ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक, थोड़ा ज़्यादा मॉडर्न हो जाएगा। लेकिन अगर आप एक परफॉर्मेंस ओरिएंटेड बाइक चाहते हैं, ज़्यादा रेंज चाहते हैं और आप ये चाहते हैं कि आपको पावर के साथ रेंज भी काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन मिले, तो आपके लिए simple one इलेक्ट्रिक बाइक हो सकती है। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलेगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।